अगर MS excel में आपके पास कोई ऐसी शीट है जिसके अंदर VBA code लिखे हुए हैं या आपने माइक्रोज रिकॉर्ड किए हैं, बट जब आप माइक्रोज को रन करने जा रहे हैं, जैसे ही आप किसी भी माइक्रो को सेलेक्ट करके रन पर क्लिक करते हैं तो आपको वहां पे इस तरीके का कोई एरर देखने को मिलता है। अगर आपको भी इस तरीके का एरर अपीयर हो रहा है तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपको MS excel में कोई VBA code run करने में या फिर मैक्रो को रन करने में अगर इस तरीके का एरर आ रहा है तो आप क्या करें और किस तरीके से उस कोड को रन करें। जैसा भी आप यहाँ देख रहे हैं, मेरे पास जो वर्कबुक ओपन है इसमें केवल एक शीट विजिबल है, लेकिन जब मैं यहाँ पे अनहाइड पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पे बहुत सारी शीटें हैं जो हिडन हैं, और इन हिडन शीटों को अनहाइड करने के लिए इसमें एक VBA code लिखा हुआ है जो अभी मेरे को यहाँ पे इस तरीके से अपीयर हो रहा है। और जब मैं इसको रन करता हूँ तो ये इस तरीके का एरर देता है, जिसमें ये बोलता है कि because of your security setting macro have been disabled. इस तरीके का एरर आपको अगर MS excel में VBA run करने पे आ रहा है तो इसका मतलब MS excel में माइक्रो इनेबल नहीं है, मतलब VBA code को रन करना इनेबल नहीं है। माइक्रो इनेबल करने के लिए आपको यहाँ पे फाइल ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे excel ऑप्शंस का ऑप्शन दिखेगा, आपको ऑप्शंस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। इसके बाद excel ऑप्शंस का जो मेन्यू आपके सामने ओपन होता है इसमें आपको ट्रस्ट सेंटर पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको ट्रस्ट सेंटर सेटिंग पे क्लिक करना होगा। जब आप ट्रस्ट सेंटर सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का मेन्यू आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको माइक्रो सेटिंग पे क्लिक करना है। माइक्रो सेटिंग पे जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का मेन्यू आपके सामने ओपन होगा। आप इन माइक्रो सेटिंग को डेवलपर टैब से भी ओपन कर सकते हैं। अगर आपके पास जो excel sheet ओपन है उसमें आपको यहाँ पर डेवलपर टैब दिखाई दे रहा है तो आप सिंपली डेवलपर टैब पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा माइक्रो सिक्योरिटी का, आपको सिंपली इस पे क्लिक करना है तो आपके सामने माइक्रो सेटिंग्स सीधे ओपन हो जाएंगी। ट्रस्ट सेंटर की जो भी सेटिंग अभी हम यहाँ पर चेंज कर रहे हैं उसके लिए यह जरूरी नहीं है कि आप उसी वर्कबुक को ओपन करें जिसके अंदर माइक्रो है। आप किसी न्यू वर्कशीट को ओपन करके भी इस सेटिंग को चेंज कर सकते हैं। MS excel में माइक्रोज रिलेटेड जो चेंजेज अभी हम कर रहे हैं, जो भी सेटिंग अभी हम चेंज कर रहे हैं, वो कोई सीट स्पेसिफिक या वर्कबुक स्पेसिफिक नहीं रहेगा, वो excel की सभी वर्कबुक्स पर अप्लाई होगा। तो आप अगर कोई न्यू वर्कबुक ओपन करके भी सेटिंग को चेंज करते हैं तो वो आपकी एग्जिस्टिंग वर्कबुक पर भी अप्लाई होगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि माइक्रो सेटिंग में Disable all macros without notification वाला ऑप्शन सेलेक्टेड है, जिसकी वजह से आपको वहां पे एरर देखने को मिलता है। और अगर आप माइक्रोज को इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो लास्ट ऑप्शन है enable all macros not recommended, इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। और इसके साथ साथ यहाँ पर एक ऑप्शन और है डेवलपर माइक्रो सेटिंग का, इसके अंदर trust access to the VBA project वाला जो ऑप्शन है इस पे आपको टिक लगा देना है। और इसके बाद आपको यहाँ पर जो ओके बटन है इस पे क्लिक करना है। अभी भी जब आप माइक्रोज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको जो यहाँ पे माइक्रोज है वो कुछ इसी तरीके से दिखेगा और जब आप रन पे क्लिक करेंगे तो सेम एरर आपको अपीयर होगा। यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपकी जो सीट है इस सीट को एक बार क्लोज करके, अगर ये सेव करने के लिए पूछता है तो आप don't save पर भी क्लिक कर सकते हैं, या फिर आपने अपनी सीट में कोई चेंज किया है या vba में कोई चेंज किया है तो सेव पर क्लिक करें। यदि आप केवल माइक्रो को इनेबल करके सीट को क्लोज कर रहे हैं तो आप don't save पे भी जा सकते हैं, इससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उस सीट को दोबारा से ओपन करना होगा सो that जो भी सेटिंग आपने अभी चेंज की है वो excel सीट पे अप्लाई हो जाए। जब आप इस सीट को दोबारा से ओपन करके, चाहे आप डेवलपर टैब से माइक्रोज में जाएं या फिर व्यू ऑप्शन से माइक्रोज में जाएं, जब आप माइक्रो ओपन करेंगे, अब आप जब यहाँ पे रन पर क्लिक करेंगे तो आपका माइक्रो रन होगा और जो प्रोसेस आपने माइक्रो के थ्रू ऑटोमेट किया वो प्रोसेस भी होगा। तो इस तरीके से बेसिकली आप MS Excel में माइक्रो को इनेबल कर सकते हैं।
अगर आज की ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट करें, सो that जब भी मैं अपने इस चैनल पर न्यू वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिले। और मैं मिलता हूं ऐसी ही और किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।